जो मंजिलों को पाने की चाहत रखते हैं वो समुद्र पर भी पत्थर के पुल बना देते हैं। नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो अगर आप class 12th के स्टूडेंट्स हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं लेके आया हूँ आपके लिए class 12th economics के Term-2 के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके Term-2 के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आज discuss करूंगा आपके macroeconomics के प्लस इंडियन इकोनॉमिक के वो टॉपिक जहां से आपसे 100% चांसेस हैं क्वेश्चंस पूछे जाने के। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें और जो भी मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की वीडियोस और नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे macroeconomics की। तो macroeconomics में जो यूनिट सबसे पहले पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा national income and related aggregate, काफ़ी इंपॉर्टेंट यूनिट है। उसके बाद जो सेकंड यूनिट macroeconomics में Term-2 में पूछा जाएगा वो है इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट का। तो सबसे पहले national income and related aggregates की बात करेंगे कि कौन से आपके जो टॉपिक हैं वो इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले एक आपको डिफरेंस जरूर आपके पेपर में देखने को मिलेगा national income and related aggregate से। सबसे फर्स्ट नंबर पे बात करें कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आपके डिफरेंसेस हैं, तो स्टॉक एंड फ्लो का जो डिफरेंस है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम टाइम रिपीटेड क्वेश्चंस हैं। Consumer goods and capital goods काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नॉमिनल एंड रियल जीडीपी का जो डिफरेंस है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। Final goods and intermediate goods का जो डिफरेंस है काफ़ी रिपीटेड रहता है। तो ये वो डिफरेंस है जो कि पिछले 15 सालों से मैक्सिमम टाइम्स रिपीट हुए हैं। तो इन, इन सभी को जितने भी डिफरेंस हैं इनको बिल्कुल अच्छे से करें। उसके बाद हमारा जो टॉपिक आता है जीडीपी एंड वेलफेयर, ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि कॉन्टीन्यूसली पिछले 15 सालों से कॉन्टीन्यूसली आपके पेपर में पूछा जा रहा है। जी हाँ, यहाँ से आपको क्या किया जाता है, यहाँ इसमें आपको 3 से 4 पॉइंट देखने को मिलेंगे, जहाँ से एक पॉइंट आपको एक्सप्लेन करने के लिए आपके पेपर में दिया जाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जीडीपी एंड वेलफेयर का, इस टॉपिक को बिल्कुल अच्छे से करें। 100% गारंटी है कि ये जो आपका टॉपिक है आपके पेपर में ज़रूर पूछा जाएगा। उसके बाद अगर नेशनल इनकम की बात करें तो यहाँ से न्यूमेरिकल्स आपके पेपर में पूछे जाते हैं। तो जनरली अगर बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके न्यूमेरिकल्स रहते हैं नेशनल इनकम के वो रहते हैं इनकम एंड एक्सपेंडिचर मेथड के। तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर ये दो ऐसे मेथड हैं जो कि पिछले 15 सालों से कॉन्टीन्यूसली पेपर में पूछे जा रहे हैं। और उसके साथ साथ अगर बात करें ग्रॉस वैल्यू एडेड मेथड की तो कभी-कभी ये मेथड भी आपसे पूछा जाता है। तो उसके बाद यूनिट 2 की अगर बात करें determination of income and employment, तो सबसे पहले aggregate demand and its components जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Aggregate demand is equal to consumption plus investment. उसके बाद आपका एपीसी, एमपीसी, एपीएस, एमपीएस जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। एग्रीगेट सप्लाई और उसके कंपोनेंट्स जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। उसके बाद full employment and involuntary unemployment की जो टर्मिनोलॉजी है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब 100% एम्प्लॉयमेंट नहीं होता, कहीं ना कहीं वो 3 से 4% वो लोग होते हैं जो काम तो है कर भी सकते हैं पर करना नहीं चाहते।
और मल्टीप्लायर, जो वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी रिपीटेड रहता है पेपर में। पिछले पंद्रह सालों से कॉन्टीन्यूसली जो मल्टीप्लायर का कॉन्सेप्ट है, वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर, वो पूछा जाता है। अब आप इसे ईजी तरीके से भी समझ सकते हैं, जल्दी से मेरी कंटेंट में जाओ, वहाँ पे आपको मैंने बिल्कुल ईजी वे में वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर कराया है। अगर अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो आप देख सकते हैं। और उसके बाद relationship between K and MPC है, काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन रहते हैं दोनों हमारे जो मल्टीप्लायर, वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर है, रिलेशनशिप के एंड एमपीसी है। उसके बाद बेसिक टर्मिनोलॉजी है, एक्सेंट सेविंग है, एक्सपोस्ट इन्वेस्टमेंट है, एक्सेस डिमांड डेफिशिएंट डिमांड में इन्फ्लेशनरी डिफ्लेशनरी गैप का जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। तो इनके नोट्स भी आपको मेरी वीडियोस में मिल जाएंगे बिल्कुल इजी तरीके से। ये हमने किया है इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट का जो यूनिट है। Fiscal policy and monetary policy काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। फिस्कल पॉलिसी वो पॉलिसी होती है the policy of the government, और जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो होती है हमारी the policy of the RBI. उसके बाद अगर बात करें इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, हमारी सेकंड बुक की, तो current challenges of Indian economy में जनरली तीन चैप्टर्स पूछे जाएंगे, एम्प्लॉयमेंट एंड अनएम्प्लॉयमेंट सबसे पहले, उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर, फिर इन्वायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि इनमें कौन से हमारे ऐसे टॉपिक्स हैं, कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मोस्ट प्रोबेबली रिपीटेड रहते हैं हमारे पेपर में। तो एम्प्लॉयमेंट एंड अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें तो टाइप्स ऑफ वर्कर्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। जॉबलेस ग्रोथ का जो कॉन्सेप्ट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Casualisation and informalisation of employment जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट में डिफरेंट टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट हम स्टडी करते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है ये कॉन्सेप्ट भी। इसके साथ साथ जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है वो आपने जरूर करनी है इस चैप्टर की। उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो difference between economic and social infrastructure जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, द स्टेट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारे इंडिया का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कैसा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट, हंड्रेड परसेंट गारंटी है इस क्वेश्चन की पूछे जाने की। काफ़ी सालों से ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, the state of infrastructure in India. तो ये जो टॉपिक है बिल्कुल अच्छे से करना है। Some challenges in power sector कि क्या-क्या चैलेंजेस हैं आज भी हमारे पावर सेक्टर में, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है ये टॉपिक भी, इसके भी हंड्रेड परसेंट चांसेस रहते हैं किसी न किसी सीरीज़ को ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। Three tier system of health काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। वुमेन हेल्थ इशू है हमारे इंडिया में काफ़ी, यहाँ से भी काफ़ी टाइम आपको क्वेश्चंस आपके पेपर में देखने को मिलता है। उसके बाद इन्वायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करें तो ग्लोबल वार्मिंग जो है मोस्ट रिपीटेड टॉपिक है और इसके जो इम्पैक्ट्स हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो कॉन्सेप्ट है कि हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं हमें अपने रिसोर्सेज का इस तरीके से यूज़ करना है ताकि जो आने वाली भावी पीढ़ी है उनके लिए भी हमारे रिसोर्सेज रह पाएँ। और economic growth and economic development का जो डिफरेंस है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल अच्छे से आपने करना है। उसके बाद अगर एक सिंगल यूनिट की बात करें, काफ़ी एक प्यारा सा चैप्टर है हमारा developmental experience between India, Pakistan and China. तो यहाँ क्या इंपॉर्टेंट है, जो सेक्टरल कंपेयर है, कंपैरिजन है इंडिया, पाकिस्तान एंड चाइना को सेक्टर वाइज हम कंपेयर करते हैं। प्राइमरी सेक्टर कैसा है, सेकेंडरी सेक्टर कैसा है हमारे इंडिया का, पाकिस्तान का, चाइना का, और सर्विस सेक्टर कैसा है इंडिया का, पाकिस्तान का और चाइना का। इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो डिस्कस करते हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कर को डिस्कस करते हैं कि इंडिया का कैसा है, पाकिस्तान का कैसा है और चाइना का कैसा है। डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे जो कि आपके class 12th economics के Term-2 के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इन सारे जो क्वेश्चंस हैं, टॉपिक हैं, इनको अच्छे से करें और 100% गारंटी है कि जितने भी ये टॉपिक हैं इन्हीं के अंदर से ही आपको आपके पेपर में देखने को क्वेश्चंस मिल, मिलेंगे। तो लास्ट में अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।